जय श्री हरि Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Video में जानेंगे किस तरह से पैर छूने से होता है नव ग्रहों का दोष दूर। माना जाता है कि अपने से बड़े किसी के पैर छूने से नव ग्रहों के जुड़े दोष भी दूर हो जाते हैं। जैसे नंबर एक, दादी, नानी, बुआ आदि के पैर छूने से चंद्र दोष दूर होता है। दूसरा, वहीं बड़े भाई के पैर छूने से मंगल दोष खत्म हो जाता है। नंबर तीन, ननंद के पैर छूने से शुक्र मजबूत होता है। देवी देवताओं से भी जुड़ी है पैर छूने की परंपरा। पैर छूने की परंपरा आज से नहीं बल्कि देवी देवताओं के समय से है। जब गुरु राजमहलों में आते थे तो राजा स्वयं उनके पैर छूकर आशीर्वाद लेते थे। ऐसा माना जाता है कि अपने प्रियजनों के प्रति आतिथ्य दिखाने के लिए उनके पैर छुए जाते हैं। न केवल पैर छूने से बल्कि पैर धोने से भी आशीर्वाद मिलता है। पैर छूना बहुत फायदेमंद होता है। आज के समय में किसी के पैर छूना सिर्फ सम्मान के भाव से देखा जाता है, लेकिन इस परंपरा के पीछे कई ऐसे कारण हैं जिसके पीछे मानव जाति का कल्याण निहित है। ऐसा माना जाता है कि अपने से बड़े व्यक्ति के पैर छूने से उसकी सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह आशीर्वाद के रूप में हमारे भीतर प्रवाहित होता है। इससे हमें सुख समृद्धि मिलती है। पैर छूने के नियम, इसके अलग-अलग तरीके होते हैं। कुछ झुक जाते हैं या घुटनों के बल बैठ जाते हैं, जबकि कुछ लोग तो सिर्फ घुटनों को हाथ लगाकर ही पैर छू लेते हैं। जब आप किसी के पैर छूना चाहते हैं तो आपको अपने दोनों हाथों से दोनों पैर स्पर्श करने चाहिए। ऐसा बार-बार करने से उस व्यक्ति के गुण पैर छूने वाले व्यक्ति में भी चले जाते हैं। तो कैसी लगी आपको Video कमेंट सेक्शन में बताइए। मेरी Video अच्छी लगी है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.